नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। इस रिपोर्ट में बात करें mulayam singh yadav को लेकर, उनके निधन को आज तीसरा दिन हो चुका है, लेकिन अभी भी वो लोगों के जहन से नहीं जा रहे, क्योंकि सब लोग उन्हें इतनी ज्यादा मोहब्बत करते हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे मामले सामने आए जो काफी ज्यादा चौंका देने वाले हैं। इंतजार सबका किया जा रहा था जब mulayam singh yadav पंचतत्व में विलीन होने वाले थे, लेकिन काफी अहम लोग वहां पर नहीं पहुंचे। आखिरकार वो कौन से लोग थे और कौन से ऐसे लोग थे जिनकी उम्मीद भी नहीं लगाई गई थी और वो वहां पहुंचे थे, जैसे कि अभिषेक बच्चन, जैसे कि जया बच्चन और भी बहुत बड़े-बड़े राजनेता और अभिनेता। लेकिन कौन नहीं पहुंचा वहां पर, वो थी मायावती। जी हाँ, बसपा सुप्रीमो मायावती वहां नहीं पहुंची। जब ट्वीट किया उन्होंने कि पूरे परिवार को संवेदना है मेरी और इस तरीके से उन्होंने बात रखी अपनी, तो सबको लगा कि मायावती भी पहुंचेगी, लेकिन मायावती नहीं आई, जिसको लेकर यहाँ पर काफी ज्यादा चौंक उठे थे लोग कि आखिरकार जब mulayam singh yadav को अंतिम संस्कार हो रहा था, उनका उनको मुखाग्नि दी जा रही थी, तो बसपा सुप्रीमो मायावती नहीं पहुंची। अब इस बीच आपको बता देते हैं, ये बात सबको मालूम है कि काफी समय से लंबे से बीमार चल रहे थे। यहाँ पर mulayam singh yadav लगातार अस्पताल में भर्ती हो रहे थे। यूरिन इन्फेक्शन, बीपी लो होना, ब्लड प्रेशर का हाई हो जाना, काफी तरीके की बीमारियों से लगातार जूझ रहे थे सपा संस्थापक। और 10 अक्टूबर को सुबह आठ बज के सोलह मिनट पर मेदांता अस्पताल में आईसीयू बेड पर उन्होंने आखिरी सांस ली थी। पूरा परिवार वहां मौजूद था और कहीं ना कहीं उम्मीदें लगाई गई थी कि पूरा परिवार एक साथ होता नजर आएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता दिख रहा है। अब यहाँ पर बताते चले आपको कि 11 तारीख को उन्हें पंचतत्व में विलीन किया गया, 4 बजे के करीब वो उनको मुखाग्नि दी गई। लेकिन बात वापस से आती है मायावती पर। कहा जाता है कि वो हाँ, जो गेस्ट हाउस का कांड था उसको भूले से भी नहीं भुलाया जा सकता, लेकिन उसके बाद भी देखा गया था कि मायावती और mulayam singh yadav और akhilesh yadav ने एक ही मंच साझा किया था, लेकिन उसके बाद भी मायावती नहीं पहुंची। अगर उस गेस्ट हाउस कांड की बात की जाए तो सभी को मालूम है कि किस तरीके से हवाओं में था वो मुद्दा जब कहा गया था कि mulayam singh yadav और akhilesh yadav उनके कार्यकर्ताओं ने किस तरीके से मायावती को पीटा था, उनके कपड़े तक फाड़ दिए थे। इतना ज्यादा वो गंभीर मामला हो गया था, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था, लेकिन उस मामले को जैसे तैसे करके रफा दफा किया गया और उसके बाद एक साथ आते भी नजर आए थे। यहाँ पर गठबंधन भी हुआ था सपा का और बसपा का, लेकिन उसके बावजूद भी आखिरी समय में जहाँ पर मायावती को साथ दिखना चाहिए था तो मायावती वहां पर नहीं पहुंची, जिसको लेकर मायावती पर लगातार सवाल खड़े होते जा रहे, क्योंकि जब उनका अंतिम संस्कार हो रहा था यहाँ पर सपा सुप्रीमो का यानी कि mulayam singh yadav का, तो राजनाथ सिंह, अभिषेक बच्चन, अनिल अंबानी, बड़े-बड़े नेता और अभिनेता यहाँ पर पहुंचे थे। अब आपका क्या कहना है कि क्या वो आखिरी समय पर गेस्ट हाउस कांड फिर से याद आ गया था मायावती को? अपनी राय जरूर दें और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।